हेलो फ्रेंड, हमारे चैनल एस एफ क्लासेस में आपका स्वागत है। आज के हम इस वीडियो में क्लास 10th के चैप्टर नंबर वन के भाग क से ज्योग्राफी के प्राकृतिक संसाधन से तीस objective प्रश्न लाए हैं, जो आपके एग्जाम के लिए बहुत महत्वपूर्ण है, हैं। इस चैनल के माध्यम से बिहार बोर्ड की objective की तैयारी अच्छा तरीका से कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर वन है, भारत में सर्वाधिक क्षेत्र पर किस मिट्टी का विस्तार है? ए जलोढ़, बी काली मिट्टी, सी पर्वतीय, डी लेटेराइट। इसमें दोस्तों आपका आंसर हो जाएगा ए जलोढ़। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर दो की तरफ। क्वेश्चन नंबर दो है, काली मृदा का दूसरा नाम क्या है? ऑप्शन ए है बलुई मिट्टी, बी रेंगुर, सी लाल मिट्टी और डी है पर्वतीय मिट्टी। इसमें दोस्तों आपका आंसर हो जाएगा बी रेंगुर। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर तीन की तरफ। क्वेश्चन नंबर तीन है, पंजाब में भूमि निम्नीकरण का मुख्य कारण क्या है? ए वनोन्मूलन, बी गहन खेती, सी अति पशुचारण, डी अधिक सिंचाई। इसमें आपका दोस्तों आंसर हो जाएगा डी अधिक सिंचाई। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर चार की तरफ। क्वेश्चन नंबर चार है, मरुस्थलीय मृदा किस राज्य में पाया जाता है? ए है ऑप्शन उत्तर प्रदेश, बी है राजस्थान, सी है कर्नाटक और डी है महाराष्ट्र। इसमें दोस्तों आपका आंसर हो जाएगा राजस्थान, बी हो जाएगा। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर पाँच की तरफ। क्वेश्चन नंबर पाँच है, सोपानिक कृषि किस राज्य में प्रचलित है? ऑप्शन ए है हरियाणा, बी पंजाब, सी बिहार का मैदानी क्षेत्र और डी है उत्तराखंड। इसमें दोस्तों आपका आंसर हो जाएगा उत्तराखंड। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर छः की तरफ। क्वेश्चन नंबर छः है, मेढक के प्रजनन को नष्ट करने वाला रसायन कौन है? ऑप्शन ए है बेंजीन, बी है यूरिया, सी है एंड्रीन और डी है फास्फोरस। इसमें दोस्तों आपका आंसर हो जाएगा सी एंड्रीन।
अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर हम सात की तरफ। क्वेश्चन नंबर सात है, भारत में चारागाह के अंतर्गत कितनी भूमि है? ऑप्शन ए है चार पॉइंट सात एक परसेंट, बी है बारह परसेंट, सी है उन्नीस परसेंट, डी है छब्बीस परसेंट। इसमें दोस्तों आपका आंसर हो जाएगा चार पॉइंट सात एक परसेंट, ऑप्शन ए होगा। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर आठ की तरफ। क्वेश्चन नंबर आठ है, भारतीय कृषि का राष्ट्रीय उत्पाद में योगदान कितना परसेंट है? ऑप्शन ए है दस परसेंट, बी है बाईस परसेंट, सी है पैंतीस परसेंट, डी है इकतालीस परसेंट। इसमें दोस्तों आपका आंसर हो जाएगा बी बाईस परसेंट। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर नौ की तरफ। क्वेश्चन नंबर नौ है, भारत में पहाड़ों से भरी भूमि का प्रतिशत क्या है? ऑप्शन ए है दस परसेंट, बी है सत्ताईस परसेंट, सी है तीस परसेंट और डी है अड़तालीस परसेंट। दोस्तों इसमें आपका आंसर हो जाएगा सी तीस परसेंट। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर दस की तरफ। क्वेश्चन नंबर दस है, भारत में कुल कितने क्षेत्रफल का कितने प्रतिशत भूमि पर कृषि की जाती है? ऑप्शन ए है सैंतालीस परसेंट, बी है चौहत्तर परसेंट, सी है सैंतीस परसेंट और डी है सत्ताईस परसेंट। इसमें दोस्तों आपका आंसर हो जाएगा सैंतालीस परसेंट। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर ग्यारह की तरफ। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, पंजाब और हरियाणा की कितनी प्रतिशत भूमि पर फसलें उगाई जाती है? ऑप्शन ए है पचास परसेंट, बी है पैंतीस परसेंट, सी है पैंसठ परसेंट और डी है अस्सी परसेंट। इसमें दोस्तों आपका आंसर हो जाएगा अस्सी परसेंट। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर बारह की तरफ। क्वेश्चन नंबर बारह है, भारत में बंजर भूमि का कितना प्रतिशत भाग कृषि योग्य है? ऑप्शन ए है छः परसेंट, बी है दस परसेंट, सी है तेरह परसेंट और डी है पंद्रह परसेंट। इसमें दोस्तों आपका आंसर हो जाएगा छः परसेंट। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर तेरह की तरफ। क्वेश्चन नंबर तेरह है, भारत की कितनी भूमि पर कृषि की जाती है?
ऑप्शन ए है सैंतीस परसेंट, बी है अड़तालीस पॉइंट आठ तीन परसेंट, सी है संतावन परसेंट और ऑप्शन डी है बासठ परसेंट। इसमें दोस्तों आपका आंसर हो जाएगा बी अड़तालीस पॉइंट आठ तीन परसेंट। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर चौदह की तरफ। क्वेश्चन नंबर चौदह है, काली मिट्टी किस फसल के उत्पादन के लिए उपयुक्त है? ऑप्शन ए है चावल, बी है कपास, सी है तिलहन और डी है कॉफी। इसमें दोस्तों आपका आंसर हो जाएगा कपास। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर पंद्रह की तरफ। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, केरल में किस मिट्टी की प्रधानता है? ऑप्शन ए है लाल, बी है लैटेराइट, सी है जलोढ़ और डी है वनीय। इसमें दोस्तों आपका आंसर हो जाएगा लैटेराइट। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर पंद्रह की तरफ, सोलह की तरफ। क्वेश्चन नंबर सोलह है, किस राज्य में सीढ़ीनुमा खेती प्रचलित है? ए है पंजाब, बी हरियाणा, सी उत्तराखंड और डी है बिहार। इसमें दोस्तों आपका आंसर हो जाएगा सी उत्तराखंड। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर सत्रह की तरफ। क्वेश्चन नंबर सत्रह है, भारत के लगभग कितने पर लाख हेक्टेयर भूमि पर वन क्षेत्र है? ऑप्शन ए है पाँच सौ तेईस, बी है छः सौ सतहत्तर और सी है दो सौ संतावन, डी है तीन सौ पच्चीस। इसमें दोस्तों आपका आंसर हो जाएगा सत्रह का हो जाएगा छः सौ सतहत्तर, ऑप्शन हो जाएगा बी। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर अठारह की तरफ। क्वेश्चन नंबर अठारह है, मृदा संरक्षण के लिए भारत सरकार ने किस वर्ष केंद्रीय संरक्षण बोर्ड का गठन किया था? ऑप्शन ए है उन्नीस सौ तिरसठ, बी है उन्नीस सौ पैंसठ, सी है उन्नीस सौ पचासी और डी है उन्नीस सौ तिरपन। इसमें दोस्तों आपका आंसर हो जाएगा उन्नीस सौ तिरपन। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर उन्नीस की तरफ। क्वेश्चन नंबर उन्नीस है, भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद ने भारत की मिट्टियों को कितने भागों में बांटा है? ऑप्शन ए है आठ, बी है अठारह, सी है पाँच और डी है बारह। इसमें दोस्तों आपका आंसर हो जाएगा आठ। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर बीस की तरफ। क्वेश्चन नंबर बीस है, भारत के किन दो राज्यों में सबसे अधिक व्यर्थ भूमि है? ऑप्शन ए है राजस्थान एवं मध्य प्रदेश, बी है उत्तर प्रदेश एवं जम्मू कश्मीर, सी है मध्य प्रदेश एवं गुजरात, ऑप्शन डी है जम्मू कश्मीर एवं राजस्थान। इसमें दोस्तों आपका आंसर हो जाएगा जम्मू कश्मीर एवं राजस्थान। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर इक्कीस की तरफ। क्वेश्चन नंबर इक्कीस है, किस मिट्टी में लोहे के ऑक्साइड मिला करते हैं? दोस्तों इसमें आपका ऑप्शन है ए काली मिट्टी, बी लेटेराइट मिट्टी, सी है लाल मिट्टी और ऑप्शन डी है जलोढ़ मिट्टी। इसमें दोस्तों आपका आंसर हो जाएगा लेटेराइट मिट्टी। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर बाईस की तरफ। क्वेश्चन नंबर बाईस है, बांगर मिट्टी किससे कहा जाता है? दोस्तों इसमें आपका ऑप्शन है पुराने जलोढ़, बी है नवीन जलोढ़, सी है लैटेराइट और ऑप्शन डी है बंजर। इसमें दोस्तों आपका आंसर हो जाएगा पुराने जलोढ़। बांगर मिट्टी कहते हैं पुराने जलोढ़ को। और चलते हैं क्वेश्चन नंबर तेईस की तरफ। क्वेश्चन नंबर तेईस है, अखरोटी मिट्टी किसे कहा जाता है? ऑप्शन ए है काली मिट्टी और बी है भूरी मिट्टी, सी है पीली मिट्टी और डी है लाल मिट्टी। इसमें दोस्तों आपका आंसर हो जाएगा भूरी मिट्टी। अखरोटी मिट्टी को हम भूरी मिट्टी भी कहते हैं। क्वेश्चन नंबर चौबीस है, नेशनल रिमोट सोर्सिंग एजेंसी का मुख्यालय किस शहर में अवस्थित है? ऑप्शन ए है हैदराबाद, बी है सिकंदराबाद, सी है सिकंद देहरादून और डी है कोलकाता। इसमें दोस्तों आपका आंसर हो जाएगा हैदराबाद।
नेशनल रिमोट सेंसिंग एजेंसी का मुख्यालय जो है हैदराबाद में है। क्वेश्चन नंबर पच्चीस है, भूमि ह्रास को रोकने का क्या उपाय किया जा सकता है? ऑप्शन ए है उपजाऊ भूमि पर कल कारखाने ना उखाड़े न खड़े करना। बी है जलमग्न भूमि पर उद्धार करना। सी है पहाड़ी भागों में सीढ़ी नुमा खेत बनाना। और ऑप्शन डी है यह सभी। इसमें दोस्तों आपका आंसर हो जाएगा यह सभी। जय हिंद दोस्तों, यदि यह वीडियो आपको अच्छी लगी हो लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें। इसी तरह के वीडियो हम आपको objective का ऑल सब्जेक्ट का वीडियो बनाते रहेंगे, आप देखते रहिएगा। आपका एग्जाम की तैयारी अच्छा तरीका से हो जाएगा इस चैनल के माध्यम से।